Brought to you by American Pistachios.
हाल में अंगदान यानी organ donation को लेकर एक रिपोर्ट आई थी। भारत में ऑर्गन डोनेट करने वालों में पाँच में से चार महिलाएं हैं, अस्सी फीसदी, जबकि इन ऑर्गन्स को पाने वालों में पाँच में से चार पुरुष हैं, यानी वहां भी अस्सी फीसद लोग हैं लेने वाले जो पुरुष हैं। अस्सी फीसद महिलाएं डोनर्स हैं, अस्सी फीसद जो लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं इन ऑर्गन्स को वो पुरुष हैं। अंग्रेजी अखबार टाइम्स ऑफ India ने ये रिपोर्ट छापी है। इस रिपोर्ट में भारत में ऑर्गन ट्रांसप्लांट के छब्बीस सालों के डेटा का विश्लेषण किया गया है। उन्नीस सौ पचानवे से दो हज़ार इक्कीस तक का ये डेटा है। पता चला है कि कुल छत्तीस हज़ार छह सौ चालीस ट्रांसप्लांट ऑपरेशंस किए गए। इनमें उनतीस हज़ार से अधिक पुरुषों के लिए और छह हज़ार नौ सौ पैंतालीस ही ऑपरेशन महिलाओं के लिए थे। रिपोर्ट में कहा गया है कि ऑर्गन डोनेट करने में महिलाओं और पुरुषों के बीच ही बड़ा अंतर आर्थिक और वित्तीय जिम्मेदारियों, सामाजिक दबाव आदि इत्यादि कारणों के चलते है। महिलाओं को हमेशा एक केयर टेकर के रूप में देखा जाता है। ज़्यादातर मामलों में पुरुषों को घर चलाने वाला माना जाता है। वो किसी भी तरह की सर्जरी से परहेज करना चाहते हैं, इसलिए ये जिम्मेदारी महिलाओं के ऊपर दबाव के रूप में आ जाती है कि वो तो बाहर जा रहा है कमाने, तुम ऑर्गन दो। हम सभी जानते हैं कि अंगदान करके हम किसी बीमार व्यक्ति की जान बचा सकते हैं। दो तरह से अंगदान होते हैं, एक तो जीवित व्यक्ति कर सकते हैं और दूसरा मृत व्यक्ति के शरीर से दान हो सकता है। कोई व्यक्ति मौत से पहले अगर अपनी वसीयत में लिखवा दे कि वो अपने शरीर को डोनेट करेगा तो उसकी मौत के बाद अंग डोनेट कर दिए जाते हैं। अगर ऐसा नहीं भी किया गया तो उस व्यक्ति के जो परिजन होते हैं उनकी इच्छा पर अंगदान किया जा सकता है मृत्यु के बाद। एक व्यक्ति की मृत्यु के बाद अगर अंगदान का फैसला लिया जाए तो आठ से नौ लोगों की जान बचाई जा सकती है, उनकी ज़िंदगी बदली जा सकती है। वहीं शरीर के कुछ अंग ऐसे भी होते हैं जो जीवित व्यक्ति भी दान कर सकता है, जैसे कि आंख, किडनी, लिवर वगैरह, क्योंकि इंसान का काम तो एक आंख और एक किडनी से भी चल सकता है, लिवर दोबारा ग्रो कर जाता है। ऐसे में कई बार करीबियों के लिए एक आंख या एक किडनी लोग दान करते हैं। वहीं लिवर का एक छोटा हिस्सा काटकर ज़रूरतमंद की बॉडी में ट्रांसप्लांट किया जाता है। पिछले कुछ सालों में मेडिकल साइंस ने बहुत तरक्की की है, इसलिए अब इस तरह की सर्जरीज काफ़ी आसान भी हो गई हैं। रिपोर्ट में दो हज़ार इक्कीस में प्रकाशित experimental and clinical transplant journal की रिसर्च का जिक्र है। इस रिसर्च का डेटा कहता है कि भारत में अस्सी फीसदी जीवित डोनर महिलाएं हैं, ज़्यादातर पत्नियां या मां हैं। वहीं अस्सी फीसद अंग पाने वाले पुरुष हैं। अखबार ने अपनी रिपोर्ट में एक अस्पताल का उदाहरण भी दिया है। पुणे के डीवाई पाटिल मेडिकल कॉलेज अस्पताल और रिसर्च सेंटर की एक ऑर्गन ट्रांसप्लांट कोऑर्डिनेटर ने बताया कि वो पिछले पंद्रह सालों से इस फील्ड में काम कर रही हैं। उनकी नज़र में सिर्फ एक बार ऐसा हुआ जब एक पति ने अपनी पत्नी के लिए ऑर्गन डोनेट किया था। वो बताती हैं कि आमतौर पर पत्नी, माँ या पिता अंग डोनेट करते हैं। इस नई रिपोर्ट में क्या खास बात है, इसे समझने के लिए हमने बात की एन ओ टी टी ओ के डायरेक्टर डॉक्टर अनिल कुमार से। NOTTO यानी national organ and tissue transplant organisation, जो भारत सरकार की संस्था है। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
ये ट्रेंड आजकल के ट्रेंड नहीं है, ये पुराना डाटा उन्नीस से लेकर के अभी तक का जो नोटो के पास कंपाइल था उसको देख करके आ, मतलब ये एक है कि अगर हम ट्रांसप्लांट जिनके हुए हैं उनका कंबाइंड डाटा 2021 तक का डाटा जो जिसको नोटो की साइट से कोट किया जा रहा है, उसमें ये है कि जिनका ट्रांसप्लांट हुआ है उसमें से लगभग 80% ट्रांसप्लांट मेल्स के हुए हैं और 20% ट्रांसप्लांट फीमेल्स के हुए हैं। अब इसके बहुत सा, एक तो ये है कि ये डाटा कंप्लीट नहीं है, सारे जगह से डाटा कंप्लीट आया नहीं है, तो जिन लोगों ने रिपोर्ट किया वो है। दूसरी चीज ये है कि ट्रांसप्लांट के लिए मेल्स का करवा रहे हैं, फीमेल्स का नहीं करवा रहे हैं। इसके और भी रीजन कई सारे और फैक्टर्स भी हो सकते हैं कि फीमेल्स में बीमारियां ही नहीं, सपोज ऑर्गन फेलियर की उतनी हो रही हैं जितने की मेल्स में हो रही हैं, ये एक फैक्टर हो सकता है। दूसरा ये है कि जो जो ट्रांसप्लांट जिनका हो पा रहा है, अब उसमें डोनेशन कौन कर रहा है वो डाटा में नहीं रिफ्लेक्ट कर रहा है। वो सिर्फ जो डाटा नोटो के पास जो दिखाया गया है कि ट्रांसप्लांट जो है, और ये एक फैक्ट है, हमारे एक सामाजिक सच्चाई है कि जो मेल मेंबर्स अभी भी जो है वो मोस्ट ऑफ द जो फैमिलीज हमारे रूरल बैकग्राउंड में है या जो इवन टाउन्स में है, वहाँ पे एक अर्निंग मेंबर के रूप में जिनको देखा जाता है, तो उसको थोड़ा सा उसकी तरफ ध्यान ज़्यादा रहता है कि उसका इलाज पहले होना चाहिए। ये एक, एक, एक डेफिनेटली इसकी तरफ एक ये सामाजिक एक तरह से एक सोशल इशू है जो कि कंट्री में है। लेकिन ये कह देना कि सिर्फ मेल्स का ही ट्रांसप्लांट हो रहा है या फीमेल्स का नहीं हो रहा है या फीमेल ही डोनेट कर रही हैं मेल नहीं कर रहे, तो ये एक इंटरप्रेट करना इसको पुराने डाटा के बेसिस पे वो ठीक नहीं है। और अभी ट्रेंड्स चेंज हो रहे हैं।
अंग्रेजी अखबार द हिंदू ने भी अक्टूबर 2018 में इसी तरह की रिपोर्ट प्रकाशित की थी। इसमें आरटीआई के जरिए पांच जगहों से 2008 से लेकर 2017 तक का डेटा इकट्ठा किया गया था। तब भी पता चला था कि किडनी डोनेट करने वालों में महिलाओं की संख्या चौहत्तर फीसदी है। अखबार ने कई और देशों के बारे में जानकारी दी थी जहां इसी तरह का ट्रेंड था। अमेरिका में बासठ फीसदी किडनी डोनेट करने वाली महिलाएं ही थीं। वहां भी अंग पाने वाली महिलाओं की संख्या कम ही थी। जैसे लीवर पाने वालों में पैंतीस फीसदी और किडनी ट्रांसप्लांट में उनतालीस फीसदी महिलाएं रिसीवर थीं।
ये सही है कि महिलाओं को हमेशा केयर गिवर के रूप में देखा जाता है, लेकिन जब उनकी केयर की बात आती है, उन्हें केयर देने की बात आती है कि हम उनकी परवाह करें, रूढ़िवादी रवैया अपनाते हुए हम आगे बढ़ते रहते हैं। ऑक्सफैम इंटरनेशनल की 2020 की रिपोर्ट घरेलू औरतों पर ही फोकस थी। ऐसी महिलाएं जो अपने घर संभालती हैं, परिवार का ख्याल रखती हैं। रिपोर्ट में उन महिलाओं की स्थिति पर डिटेल में बात की गई थी जो घर की देखभाल, परिवार वालों का ख्याल रखने आदि में अपनी उम्र खपा देती हैं, लेकिन उन्हें उसका मेहनताना नहीं मिलता। ये औरतें हमारी अर्थव्यवस्था को चलाने में सबसे ज़रूरी भूमिकाएं निभाती हैं। टिफिन नहीं होगा तो क्या लेके जाओगे ऑफिस? इंजन का काम करती हैं घर के लिए, परिवार के लिए, लेकिन इनके योगदान को पूरी तरह नकार दिया जाता है, एक्नॉलेज नहीं किया जाता। हम वापस organ donation पे आते हैं। कुछ ज़रूरी बातें हैं जो आपको कर लेनी चाहिए, जाननी चाहिए। अंगदान से कई लाइलाज बीमारियां ठीक हो सकती हैं, जैसे कि हार्ट फेल की लास्ट स्टेज, फेफड़ों की बीमारियां, आंखों की कुछ बड़ी बीमारियां जैसे पुतलियों के ख़राब होने के चलते अंधापन, अग्नाशय की बीमारी, जली हुई स्किन वगैरह। भारत सरकार ने फरवरी उन्नीस सौ पचानवे में मानव अंग प्रत्यारोपण अधिनियम पास किया था। इसके तहत अंगदान और ब्रेन डेथ को कानूनी वैधता प्रदान की गई। पिछले कुछ सालों में देश के भीतर अंगदान को लेकर जागरूकता बढ़ी है, लेकिन आज भी यह संख्या काफ़ी कम है। भारत में सुनिएगा, शून्य दशमलव शून्य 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 एक फीसद से भी कम लोग अंगदान करते हैं, zero point zero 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 one percent से भी कम, मतलब 10 लाख में से एक आदमी से भी कम लोग डोनेट करते हैं। पॉइंट एट सिक्स आ रहा है ये। प्रति 10 लाख की आबादी में से अमेरिका में 26 और स्पेन में 36 अंगदान होते हैं। कंपेयर करके देख लीजिए। एक गैर सरकारी संस्था ऑर्गन इंडिया के अनुसार भारत में हर साल 5 लाख लोगों को ऑर्गन ट्रांसप्लांट की ज़रूरत होती है, लेकिन ऑर्गन्स उपलब्ध नहीं होने के कारण अधिकतर की मृत्यु हो जाती है। मरीजों में सबसे ज़्यादा ज़रूरत किडनी की है, करीब 2 लाख। इसके बाद पचास हज़ार हार्ट्स और लिवर्स की ज़रूरत है। इसी तरह देश में हर साल 2 लाख आंखों यानी कॉर्निया की ज़रूरत होती है, लेकिन सिर्फ 4 में से एक व्यक्ति को आंख मिल पाती है। कॉर्निया आंखों की सबसे आगे वाली परत को कहते हैं। ये ट्रांसपेरेंट होती है। इसमें खराबी आने के कारण आंखों की रोशनी चली जाती है या कुछ लोगों में एकदम कम हो जाती है। इसे कॉर्नियल ट्रांसप्लांट के जरिए लेकिन ठीक किया जा सकता है। ये डेटा हमने आपको बताया ताकि आप गंभीरता को समझ सकें, चाहे आंखें हों, किडनी हो या लिवर। मिथकों के कारण कई मरीज ठीक नहीं हो पाते। लोग अंगदान करने से क्योंकि डरते हैं। जैसे लिवर डोनेट करने को लेकर एक मिथक है कि लिवर ट्रांसप्लांट के बाद मरीज या डोनर को कोई दिक्कत हो जाएगी। एक और मिथक है कि लिवर ट्रांसप्लांट के बाद मरीज ज़्यादा समय तक जीता नहीं है, जबकि डॉक्टर्स कहते हैं कि ऑपरेशन के बाद डोनर और मरीज दोनों सुरक्षित होते हैं। ऐसे ही शरीर के दूसरे अंगों को लेकर भी है। मृतक डोनर्स को लेकर भी धार्मिक मान्यताएं बाधा बन जाती हैं। कई बार लोग पसंद नहीं करते हैं कि उनके नियर एंड डियर वंस जिनका देहांत हो गया उनके शरीर से कोई अंग निकाला जाए। अंगदान को लेकर मिथक दूर करना क्यों ज़रूरी है, बता रहे हैं डॉक्टर अनिल कुमार। आप सुन लीजिए।
एज ए लिविंग पर्सन जब जीवित आदमी है तो वो सिर्फ या तो एक किडनी दान कर सकता है अपनी, या अपना लिवर का कुछ हिस्सा दान कर सकता है। तो एज ए लिविंग पर्सन वो भी 18 साल से 18 साल या उससे ऊपर का व्यक्ति ही ये एज ए लिविंग डोनर दान कर सकता है। जो डेथ के बाद डोनेट करते हैं वो किसी भी उम्र का व्यक्ति दान कर सकता है, और डेथ के बाद डोनेशन को ही हम लोग नोटो की तरफ से प्रमोट करते हैं कि मृत्यु के बाद आप दान के लिए आगे आए। और उसमें ये है कि एक व्यक्ति जो मृत्यु के बाद जो लगभग 8 से 9 लोगों की जान बचा सकता है, जिसमें कि वो 2 किडनी दान कर सकते हैं, एक लिवर दान कर सकता है, एक हार्ट, 2 लंग्स, इंटेस्टाइन, पेनक्रियाज, तो ये सारे लाइफ सेविंग ऑर्गन्स हैं। तो इनसे जीवन बच, इनके बिना जीवन चलता नहीं है। तो जिसको भी ये ऑर्गन्स मिलते हैं तो उनके इतने लोगों की जान तक बच सकते। इसके अलावा टिश्यूज दान करके, जैसे कि कॉर्निया है, हार्ट वेल्व्स हैं और बोन्स हैं और स्किन है, ये दान करके और बहुत से लोगों की जिंदगी सुधारी जा सकती है। तो उसकी जो लाइफ स्टाइल, लाइफ को इम्प्रूव किया जा सकता है। तो ये दोनों ही तरह के दान मृत्यु के बाद आराम से हो जाते हैं। टिश्यूज तो 6 घंटे तक भी दान किए जा सकते हैं, लेकिन organ donation जो है वो एक अस्पताल के अंदर जब पेशेंट ब्रेन डेड हो जाता है आईसीयू के अंदर, और वो एक सपोर्ट सिस्टम पे ऑलरेडी होता है, तो ब्रेन डेथ होने के के बाद उसके हार्ट रुकने के बीच तक की जो एक पीरियड है, उसके बीच में अगर परिवार एग्री हो जाता है, क्योंकि एक अपॉर्चुनिटी होती है कि जब ब्रेन स्टेम डेथ हो चुकी है, उसका उसका जो मस्तिष्क है मृत्यु हो चुकी है, तो मस्तिष्क की जो मृत्यु के बाद उसके दिल के रुकने के बीच में जो समय होता है, तो उस समय अगर फैमिली को काउंसिल किया जाता है अस्पताल की तरफ से, डॉक्टर्स उनको बताते हैं, पूछते हैं क्या आप दान करना चाहेंगे, तो उसको उस समय एक अपॉर्चुनिटी है कि organ donation करवाया जाए, और वो organ donation के लिए अगर परिवार तैयार होता है तभी हो पाता है, वैसे नहीं हो पाएगा जब तक कि कंसेंट नहीं होगा फैमिली का।
जैसे कि डॉक्टर साहब ने बताया कि अंगदान के जरिए कई लोगों की ज़िंदगियां बच सकती हैं, इसलिए आप भी दूसरों को इसके प्रति जागरूक कीजिए। ऐसा करने से सिर्फ अपनों की नहीं बल्कि किसी भी ज़रूरतमंद को आप एक नई ज़िंदगी दे सकते हैं। खबरों का सिलसिला बस यहीं तक था। अब आपको बताते हैं, आपसे करते हैं रादर उम्मीद की बात। विराट कोहली ने आज सचिन के दो और रिकॉर्ड्स को तोड़ा। वनडे में सचिन के उनतालीस शतक थे, आज कोहली ने पचासवां शतक लगा दिया। इसी तरह एक वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा रन्स बनाने का रिकॉर्ड भी सचिन के नाम था।
2003 वाले वर्ल्ड कप में उन्होंने 673 रन बनाए थे। विराट ने वनडे वर्ल्ड कप में 711 बना लिए, माने बेस्ट से भी आगे जाने का स्कोप हमेशा होता है, बस मेहनत और लगन आपको चाहिए। इसी नोट पे The Lallantop की इस किश्त को हम यहाँ पे ही ख़त्म कर रहे हैं। अगले एपिसोड में आपसे मुलाकात होगी, ऐसी उम्मीद करते हैं। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया, शुभ रात्रि।
जिंदगी 365 दिन बहुत बिजी रहने वाली है, लेकिन लल्लन टॉप अड्डा सिर्फ तीन दिन रहने वाला है 24, 25 और 26 नवंबर 2023। पहुंचिए दिल्ली के मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में। एंट्री फ्री है, सिर्फ आपको लल्लन टॉप की ऐप या वेबसाइट पर एक बैनर पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कराना होगा।